हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल MajorTarget पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास टेन के गणित के टॉप तीस Objective Question को बताएंगे। और दोस्तों ये जो Objective प्रश्न है ना, आपके फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में सौ प्रतिशत लड़ेगा। इसी तरह के फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में हंड्रेड परसेंट आएगा। तो दोस्तों एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरह से क्लियर करते हुए जाना है और समझते हुए जाना है। और दोस्तों ये तेईस प्रश्न में से अगर आपको जो भी प्रश्न अगर आपको याद ना होना तो प्लीज़ दोस्तों उस प्रश्न को अपने नोटबुक में नोट करके उसे जो है ना प्रैक्टिस करते रहिएगा और उसको रिविजन करते रहिएगा। तो फ्रेंड फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो आइए देखते हैं यहाँ पे आज का फर्स्ट प्रश्न क्या कर रहा है कि द्विघात समीकरण A x square plus B x plus C बराबर शून्य। यहाँ पे ए जो है ना जीरो के बराबर नहीं है तो एक्स का मान होगा, काफी महत्वपूर्ण। ये प्रश्न जो है ना दो हज़ार इक्कीस के फर्स्ट सीटिंग और दो हज़ार इक्कीस के सेकेंड सीटिंग के फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा जा चुका है, यानी कि इस बार भी आने की काफी काफी संभावनाएं हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिएगा द्विघात समीकरण x square plus B x plus C बराबर शून्य में एक्स का जो मान होता है ना, तो दोस्तों एक्स बराबर क्या होता है, minus B plus minus root D बटे टू ए होता है, ठीक है, ये आपका होता है Formula. और यहाँ पे देखिएगा कि minus B plus minus root D के जगह हम लोग लिख सकते हैं B square minus four A C बटे टू ए, ठीक है। डी क्या होता है, विविक्तर होता है, जिसको हम लोग विवेचक भी कहते हैं, जो कि यहाँ पे ऑप्शन ए में दिया हुआ है, ऑप्शन सी में दिया हुआ है। ऑप्शन नंबर सी जो ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट प्रश्न देखिएगा जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो दोस्तों प्रश्न ये करा है कि द्विघात समीकरण minus three x square plus four x plus five के मूलों का योगफल ज्ञात करना है। तो दोस्तों योगफल क्या होता है, अल्फा प्लस बीटा होता है। तो दोस्तों अल्फा प्लस बीटा बराबर जो Formula होता है माइनस बी बाई ए होता है। और दोस्तों माइनस पहले से है Formula में ही, और बी जो होता है ना एक्स का गुणांक होता है, तो यहाँ पे एक्स का गुणांक कोफिशिएंट चार है, तो यहाँ पे हम लोग चार लिख देंगे, बटे करेंगे। और दोस्तों ए जो होता है ना एक्स स्क्वायर का गुणांक होता है, यानी कि माइनस तीन दिया हुआ है। और दोस्तों यहाँ पे क्या है कि माइनस से माइनस प्लस हो गया, यानी कि चार बटे तीन, जो कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे तीसरा प्रश्न क्या कर रहा है कि द्विघात समीकरण A x square plus B x plus, यहाँ पे देखिएगा कि द्विघात समीकरण A x square plus B x minus C बराबर शून्य के मूलों का वास्तविक और बराबर होने का शर्त क्या है। तो दोस्तों देखिएगा जब मूल वास्तविक और बराबर होता है ना तो इसके कंडीशन होता है डी बराबर क्या होता है, जीरो के बराबर होता है, ठीक है। डी का मान क्या होता है, शून्य के बराबर होता है, तभी जो है ना मूल क्या होता है, वास्तविक और समान होता है। और ये कंडीशन तभी अप्लाई होता है जब द्विघात समीकरण का जो जनरल फॉर्म होता है ना x square plus B x plus शून्य के बराबर होता है, तभी ये जो है ना फॉर्म अप्लाई होता है, नहीं तो ये अप्लाई नहीं होगा। तो दोस्तों यहाँ पे देखिएगा डी जो होता है ना क्या होता है, डी बराबर क्या होता है, B square minus four A C बराबर शून्य होता है। और दोस्तों यहाँ पे देखिएगा अगर हम लोग इस ये द्विघात समीकरण को देखेंगे तो यहाँ पे क्या है कि b जो है ना बी तो बी के जगह ठीक है, इसके पहले प्लस लगा हुआ तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, तो यहाँ पे हम लोग बी स्क्वायर लिख सकते हैं। फिर यहाँ पे देखिएगा दोस्तों माइनस है तो माइनस लिखेंगे, तो माइनस लिख दिया, उसके बाद फोर गुना ए, और दोस्तों ए देखिएगा जो एक्स स्क्वायर का गुणांक है यहाँ पे एक ए है तो यहाँ पे ए लिख देंगे, गुणा करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो सी है ना, जो सी जो सबसे लास्ट में होता है, जो अचर पद होता है, यहाँ पे क्या है कि माइनस सी है, माइनस सी है, यहाँ पे प्लस सी था तभी ये कंडीशन अप्लाई होता था, यहाँ पे क्या है कि माइनस सी है तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, माइनस सी लिखेंगे, ठीक है, बराबर क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, ठीक है, बराबर शून्य। और दोस्तों यहाँ पे बी स्क्वायर माइनस, देखिएगा माइनस और माइनस क्या हो जाएगा आपका प्लस हो जाएगा, और दोस्तों फोर को ए सी से गुणा करेंगे तो फोर ए सी हो जाएगा, बराबर यहाँ पे आपका कितना हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। तो ये देखिएगा कि इसका मूल वास्तविक जब और समान होगा ना तभी ये B square minus four A C zero के बराबर होगा, यानी कि जो कि यहाँ पे ऑप्शन ए में दिया हुआ है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन, चौथा प्रश्न को देखिएगा क्या करा है कि द्विघात समीकरण x square plus two x minus तीन के मूलों का योग ज्ञात करना है, यानी कि मूलों का योग क्या होता है दोस्तों, अल्फा प्लस बीटा होता है। मूलों का योग बराबर क्या होता है कि माइनस बी बाई ए होता है। और दोस्तों ये देखिएगा माइनस पहले से है, और दोस्तों बी जो होता है ना एक्स का गुणांक होता है, तो यहाँ पे एक्स का गुणांक दो दिया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे ए जो होता है ना अचर पद, सॉरी ए जो होता है ना एक्स स्क्वायर का गुणांक होता है जो यहाँ पे एक है, उसके बाद माइनस दो बट्टे एक का मतलब होता है माइनस दो, जो कि यहाँ पे ऑप्शन ए में दिया हुआ है। ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे पांच नंबर प्रश्न जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है कि द्विघात समीकरण two x square minus four x plus तीन बराबर शून्य की विवेचक होगा। तो दोस्तों विवेचक कहने का अर्थ होता है कॉमन डिफरेंस, जिसको हम लोग विवेक भी कहते हैं। तो दोस्तों d बराबर क्या होता है, विवेचक बराबर जो Formula होता है b square minus four A C होता है। और दोस्तों यहाँ पे b जो होता है ना x का गुणांक होता है, तो यहाँ पे x का गुणांक चार दिया हुआ है तो यहाँ पे चार का स्क्वायर कर देंगे। उसके बाद माइनस फोर गुणा ए, ये दो ए जो होता है ना एक्स स्क्वायर का गुणांक यहाँ पे दो दिया हुआ है तो यहाँ पे दो लिखेंगे गुणा। और दोस्तों सी जो होता है ना अचर पद यानी कि तीन है, ठीक है। जब इसको हम लोग सोल्व करेंगे तो यहाँ पे आपका प्राप्त होगा माइनस चार को जब माइनस चार को माइनस चार से गुणा करेंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। उसके बाद माइनस से दो माइनस लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पे चार दूना आठ, आठ तिया चौबीस। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग चौबीस में जब सोलह को माइनस करेंगे तो यहाँ पे आपका कितना प्राप्त होगा, आठ प्राप्त होगा। बड़ा कौन है, चौबीस है, इसके आगे माइनस है तो माइनस लिख देंगे, माइनस आठ, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे छठा प्रश्न जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो दोस्तों प्रश्न ये करा है कि द्विघात समीकरण x square plus five x minus six बराबर शून्य का घात होगा। तो दोस्तों घात क्या होता है, अगर कोई भी बहुपद रहे, किसी भी बहुपद में जब किसी चर राशि की घात सबसे ज्यादा बार रहता है तो आपका क्या होता है, घात रहता है, मतलब वो आपका पावर होता है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे x की घात दो है और यहाँ पे x की घात एक छिपा हुआ है, तो इस समीकरण में इस समीकरण में ज्यादा बार सबसे ज्यादा बार दो है ना, इसलिए इस समीकरण का जो इस द्विघात समीकरण का जो घात होगा ना दो होगा, जो कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट प्रश्न जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है कि द्विघात समीकरण three x square minus two x plus एक बटे तीन बराबर शून्य के विवेचक का मान होगा। तो दोस्तों विवेचक आप लोग को पहले बताए, डी जो होता है ना अभी आपका विवेचक होता है, तो डी बराबर Formula क्या होता है, b square minus four a c होता है। तो दोस्तों जब इसको हम लोग सॉल्व आउट करेंगे तो यहाँ पे बी कौन है, यहाँ पे बी के साथ जो है ना बी कौन होता है, एक्स का गुणांक होता है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिएगा माइनस दो हो जाएगा, तो माइनस दो का स्क्वायर हो जाएगा माइनस फोर गुना ए जो होता है ना दोस्तों क्या होता है आपका एक्स स्क्वायर का गुणांक यहाँ पे तीन दिया हुआ है, तो, तो यहाँ पे तीन हो जाएगा, गुणा करेंगे। और दोस्तों सी जो होता है ना अचर पद होता है यानी कि एक बटे तीन, तो यहाँ पे क्या है कि तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे दो का माइनस दो को जब माइनस दो से गुणा करेंगे तो यहाँ पे चार प्राप्त होगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे माइनस चार को जब एक से गुणा करेंगे तो यहाँ पे चार प्राप्त होगा। दोस्तों यहाँ पे चार से चार कैंसिल होकर शून्य प्राप्त होगा, जो कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट प्रश्न क्या कराए कि निम्नलिखित में कौन द्विघात समीकरण है, काफी महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों द्विघात समीकरण क्या होता है कि जो जिस चर राशि की घात दो हो उसको हम लोग क्या कहेंगे, द्विघात समीकरण कहेंगे। और दोस्तों द्विघात समीकरण का जो व्यापक रूप होता है क्या होता है, x square plus b x plus c बराबर शून्य होता है। तो यहाँ पे अगर ऑप्शन बी को चेक किया जाए तो यहाँ पे x square minus b x plus c बराबर शून्य, यह एक प्रकार का द्विघात समीकरण है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है फोर एक्स प्लस सिक्स बराबर शून्य, ये जो है ना द्विघात समीकरण नहीं है, ये भी जो है ना द्विघात समीकरण नहीं है। अगर इसको आप लोग सोल्व करके देखिएगा तो यहाँ पे क्या है कि x को x से गुणा करेंगे तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर हो जाएगा प्लस तीन को x से गुणा करेंगे तो, तो तीन एक्स हो जाएगा बराबर एक्स स्क्वायर। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गया, तो यहाँ पे आपका सिर्फ और सिर्फ बचता है थ्री एक्स, जो कि द्विघात समीकरण नहीं है। इसी प्रकार अगर आप इसको सोल्व कीजिएगा ना तो यह भी एक प्रकार का द्विघात समीकरण नहीं होगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट प्रश्न जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो दोस्तों प्रश्न ये रहा है कि यहाँ पे देखिएगा एक द्विघात समीकरण दिया हुआ ये, इनके शून्य का अल्फा तथा बीटा हो तो अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू ज्ञात करना है। तो दोस्तों आप लोगों को पता होगा कि अल्फा प्लस बीटा बराबर जो Formula होता है माइनस बी बाई ए होता है। तो यहाँ पे द्विघात समीकरण यानी कि पी एक्स बराबर जो यहाँ पे दिया हुआ है, द्विघात समीकरण कितना दिया हुआ है, two x square plus three x minus शून्य, ठीक है, माइनस चार बराबर ये आपका शून्य, ये आपका दिया हुआ है द्विघात बहुपद। तो यहाँ पे देखिएगा कि माइनस है तो माइनस हो जाएगा पहले से, उसके बाद बी जो होता है ना एक्स का गुणांक यहाँ पे तीन दिया हुआ है तो तीन हो जाएगा, बटे ए जो होता है ना दोस्तों ए क्या होता है एक्स स्क्वायर का गुणांक यहाँ पे दो होता है, यानी कि माइनस तीन बटे दो, यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए दोस्तों देखते हैं आप नेक्स्ट पर्सन को सोल्व करते हैं जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। देखिएगा क्वेश्चन से करा है कि यदि अल्फा तथा बीटा द्विघात समीकरण x square plus x minus two बराबर शून्य के मूल हो तो एक बटे अल्फा प्लस एक बटे बीटा का मान यहाँ पे क्या होगा वही आप लोग को बताना है। तो बहुत ही सिंपल प्रश्न है। तो सबसे पहले यहाँ पे जो है ना हम लोग जो द्विघात समीकरण दिया हुआ उसको एक बार उतार लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपका पी एक्स बराबर क्या दिया हुआ है, x square plus x minus दो बराबर शून्य, ये दिया हुआ आपका द्विघात समीकरण, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे क्या होगा कि एक बटे अल्फा प्लस एक बटे बीटा के लिए स्पेशली एक Formula होता है जो कि माइनस बी बाई सी के बराबर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि माइनस पहले से Formula में, तो यहाँ पे बी जो होता है ना एक्स का गुणांक होता है, तो यहाँ पे एक्स का गुणांक एक है बटे सी जो होता है ना दोस्तों अचर पद यानी कि माइनस दो है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि माइनस से माइनस कैंसिल हो जा रहा है, यानी कि एक बटे दो बचता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है एक बटे दो, ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट प्रश्न जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो प्रश्न ये रहा है कि ए, किसी द्विघात समीकरण के विवेचक का मान शून्य से बड़ा होने पर दोनों मूल्य होंगे। तो दोस्तों विवेचक यानी कि डी जो होता है ना जब शून्य से बड़ा होता है तो दोनों मूल जो होता है ना क्या होता है कैसा होता है वही आप लोग को बताना है। काफी महत्वपूर्ण है। मूल का अर्थ होता है हल, ठीक है। यहाँ पे मूल का अर्थ क्या होगा, हल होगा, यानी कि दोनों हल कैसा होगा कैसा होगा, ठीक, वही आप लोग को बता देना है। तो दोस्तों जब डी यानी कि विवेचक शून्य से बड़ा होता है तो दोनों मूल जो होता है ना वास्तविक और असमान यानी कि वास्तविक और भिन्न होता है। और दोस्तों जब डी शून्य से छोटा होता है तो दोनों मूल कैसा होता है, अवास्तविक और अवास्तविक और समान होता है, ठीक है, इसे आप लोग को याद रखना है। और दोस्तों जब डी का मान शून्य से शून्य के बराबर होता है तो दोनों मूल क्या होता है, वास्तविक होता है और समान होता है। साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। यहाँ पे कंडीशन यह है कि विवेचक शून्य से बड़ा है तो जो मूल होगा ना वास्तविक और भिन्न होगा, यानी कि वास्तविक और असमान होगा। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट प्रश्न जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। यदि किसी समांतर श्रेणी का प्रथम पद तेरह एवं सार्व अंतर माइनस चार हो तो इसके प्रथम दस पदों का योगफल होगा। काफी महत्वपूर्ण है, चलिए इसको हम लोग सोल्व करते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, काफी महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिएगा सबसे पहले यहाँ पे प्रथम पद जो है ना ए का मान कितना दिया हुआ है, तेरह दिया हुआ है, और यहाँ पे सार्वंतर यानी कि डी का वैल्यू कितना दिया हुआ, माइनस चार दिया हुआ है। और यहाँ पे क्या निकालना है कि दस दस पदों का योगफल निकालना है, यानी कि एन का वैल्यू कितना दिया हुआ है, दस दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे योगफल का कहने का अर्थ होता है कि यहाँ पे आप लोग को जो है ऐसे निकालना है। तो दोस्तों एस एन बराबर जो Formula होता है एन बाई टू होता है into two A plus N minus one into D होता है। ये आपका क्या होता है, Formula होता है एस एन पदों का योग, ठीक है। तो यहाँ पे एस एन यानी कि एस टी एन हो जाएगा, क्योंकि दस पदों का योग ज्ञात करना है तो एस टी एन बराबर क्या हो जाएगा, एन का मान दस दिया हुआ है तो दस बटे टू हो जाएगा इंटू टू ए, ए का मान जो है ना यहाँ पे प्रथम पद तेरह है तो तेरह प्लस हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पे आपका एन का मान दस हो जाएगा, दस माइनस वन इंटू डी का मान यहाँ पे सार्वंतर जो है ना माइनस चार दिया हुआ है, तो इसको हम लोग सोल्व करते हैं। तो यहाँ पे दो पाँच दस हो जाएगा, पाँच का परिणाम यहाँ पे कैंसिल हो गया, तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि पाँच गुना तेरह दूना छब्बीस हो जाएगा, जब अंदर का पूरा सोल्व करेंगे प्लस उसके बाद दस में एक घटाएंगे तो नौ आएगा, यहाँ पे कितना आया नौ आया, नौ को चार से गुना करेंगे तो नौ छह छत्तीस हो जाएगा, प्लस माइनस क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे माइनस छत्तीस हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पे पाँच को गुणा करेंगे, जब छत्तीस में छब्बीस घटेगा तो कितना होगा माइनस दस होगा, माइनस दस को पाँच से गुणा करेंगे तो माइनस कितना आना चाहिए पचास होना चाहिए, माइनस पचास, ठीक है।
सॉरी यहाँ पे देखिएगा कि छः में जीरो गया, उसके बाद यहाँ पे क्या हो गया, जीरो हो गया, छः में छः गया कितना जीरो हो गया, उसके बाद तीन में दो गया एक। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि दस में जब हम लोग पाँच को गुणा करेंगे तो माइनस पचास होना चाहिए इसका राइट आंसर। तो यहाँ पे किसी भी ऑप्शन में नहीं दिख रहा है, तो आप लोग फटाफट से बताइएगा कि तेरह का आपका सोल्व करके आया कितना आया, तो इसका राइट आंसर बताइए कमेंट करके, ठीक है। इसका क्या करेक्ट आंसर होना चाहिए, इसी प्रकार बनेगा। यहाँ पे हम लोग जो ना कहीं पे शायद मिस्टेक किए होंगे, तो चलिए इसको आप लोग सोल्व कीजिए। ये आपका एच डब्ल्यू के तरह एक तरह का एच डब्ल्यू हो गया, ठीक है, होमवर्क क्वेश्चन। चलिए देखते हैं यहाँ पे चौदह नंबर प्रश्न क्या करा है कि समांतर श्रेणी यहाँ पे दिया हुआ है, तो इसका सारांतर ज्ञात करना है। तो दोस्तों सारांतर यानी कि डी यहाँ पे स्मॉल डी ज्ञात करना है। तो दोस्तों सारांतर बराबर क्या होता है कि A two minus A one होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ए टू यानी कि दूसरा पद क्या है, माइनस आठ है, उसके बाद यहाँ पे माइनस पहले से तो माइनस लिख देंगे, उसके बाद ए वन यानी कि प्रथम पद क्या है, माइनस चार है, तो यहाँ पे माइनस चार को लिख देंगे, उसके बाद माइनस आठ माइनस माइनस प्लस चार हो जाएगा, आठ में जब चार को माइनस करेंगे तो माइनस चार हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा माइनस चार। काफी महत्वपूर्ण ये प्रश्न आपके फाइनल मैट्रिक परीक्षा के लिए। चलिए देखते हैं यहाँ पे पंद्रह नंबर प्रश्न क्या करा है कि एपी यहाँ पे दिया हुआ है, तो इनका सारांतर ज्ञात करना है। तो दोस्तों सारांतर को ज्ञात करने के लिए हम लोग सिंपली क्या करते हैं, d बराबर A two minus A one यानी कि दूसरा पद में पहला पद को घटा देते हैं। जब हम लोग सोलह में जब हम लोग दस को घटाएंगे तो कितना आएगा, छः आएगा, जो कि ऑप्शन बी में दिया हुआ है छः, ऑप्शन और बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे सोलह नंबर प्रश्न क्या करा है कि एपी के प्रथम पद यहाँ पे दो दिया हुआ है और सारांतर तीन दिया हुआ है, तो एपी के तीन पद होंगे। तो दोस्तों यहाँ पे देखिएगा प्रथम पद यानी कि दो दिया हुआ, उसके बाद यहाँ पे सारांतर यानी कि डी का मान कितना दिया हुआ है, तीन दिया हुआ है। तो यहाँ पे एपी के जो है ना यहाँ पे ए वन तो ज्ञात किया हुआ ये है, उसके बाद ए टू ज्ञात करना है, उसके बाद ए थ्री ज्ञात करना है। तो दोस्तों ए वन यहाँ पे ए ही रहेगा, उसके बाद ए टू को लिख सकते हैं ए प्लस डी, उसके बाद यहाँ पे ए थ्री जो होता है ना ए प्लस टू डी के बराबर होता है। तो यहाँ पे ए, ए, ए वन जो है ना दो दिया हुआ है तो दो लिख देंगे, उसके बाद ए प्लस डी यानी कि दो प्लस डी का मान कितना दिया हुआ है, तीन दिया हुआ है, उसके बाद कोमा हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे क्या करेंगे कि ए का मान टू दिया हुआ है, फिर प्लस दो गुना डी का मान यहाँ पे जो है ना तीन दिया हुआ है। जब इसको हम लोग सोल्व करेंगे तो दो कोमा तीन दो पाँच हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पे दो तीन दूना छः दो सात, ठीक है, तीन दूना छः दो आठ हो जाएगा, यानी कि दो कोमा पाँच कोमा आठ जो कि ऑप्शन बी में दिया हुआ है, ऑप्शन और बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सत्रह नंबर प्रश्न जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है, यहाँ पे समांतर श्रेणी दिया हुआ है, इनका सारांतर ज्ञात करना है। तो दोस्तों सारांतर यानी कि कॉमन डिफरेंस को ज्ञात करने के लिए, ठीक है, सारांतर यानी कि यहाँ पे सारांतर ज्ञात करना है, ठीक है। तो इसको ज्ञात करने के लिए हम लोग क्या करेंगे कि A two minus A one को ज्ञात करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जब ए टू यानी कि माइनस छः दिया हुआ है, उसके बाद माइनस पहले से, उसके बाद माइनस ए वन का मान माइनस दस दिया हुआ है, तो यहाँ पे क्या करें, इसको जब सोल्व करेंगे तो माइनस छः माइनस माइनस प्लस दस, जब हम लोग दस में छः को माइनस करेंगे तो चार प्राप्त हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट यहाँ पे दिया हुआ है, तो इनका समांतर श्रेणी में x का मान ज्ञात करना है, ठीक है। यहाँ पे x plus two three x और यहाँ पे फोर एक्स प्लस वन, ये तीनों क्या है समांतर श्रेणी में है, तो यहाँ पे x का वैल्यू ज्ञात करना है। तो बहुत ही सिंपल प्रश्न है।
चलिए इसको सोल्व करते हैं। तो दोस्तों जब समांतर श्रेणी में होता है रहता है तो इसके लिए कंडीशन होता है क्या क्या होगा कि यहाँ पे a two minus a one जो बराबर होगा ना a three minus a two के बराबर होगा। तो इसी इसी के अकॉर्डिंग इसको हम लोग सोल्व करेंगे। तो यहाँ पे ए टू कितना दिया हुआ है, यहाँ पे देखिएगा ये ए वन हो गया, उसके बाद ये ए टू हो गया, उसके बाद यहाँ पे ए थ्री हो गया, ठीक है। तो ए टू यहाँ पे कितना थ्री एक्स दिया हुआ है, तो three x minus a two यहाँ ए वन कितना दिया हुआ है, एक्स प्लस टू दिया हुआ है, तो एक्स प्लस टू हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। ए थ्री का मान कितना दिया हुआ है, four x plus one minus a two यहाँ पे देखिएगा कितना है थ्री एक्स, ठीक है थ्री एक्स। तो इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे थ्री एक्स हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पे माइनस को माइनस एक्स हो जाएगा, उसके बाद माइनस प्लस माइनस टू हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पे फोर एक्स है, उसके बाद प्लस वन, उसके बाद माइनस थ्री एक्स, ठीक है। इसको सोल्व करते हैं। एक काम करते हैं, यहाँ पे क्या होगा कि थ्री एक्स में जब एक्स घटेगा तो टू एक्स हो जाएगा, माइनस टू बराबर कितना हो जाएगा फोर एक्स, और यहाँ पे फोर एक्स में थ्री एक्स घटेगा तो एक्स हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पे प्लस वन, ठीक है, बराबर यहाँ पे देखिएगा कि टू एक्स, उसके बाद एक्स को जो है ना इधर लेके आते हैं लेफ्ट साइड में, तो टू एक्स में एक्स घटा देंगे, उसके बाद यहाँ पे क्या हो रहा है कि एक यहाँ पे माइनस दो है ना, इधर आके प्लस दो हो जाएगा, तो यहाँ पे एक्स का वैल्यू कितना आ गया है, टू एक्स में एक्स घटेगा एक्स हो जाएगा, दो एक तीन हो जाएगा, यानी कि एक्स का वैल्यू कितना आ गया तीन आ गया, जो कि ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि काफी महत्वपूर्ण है कि यहाँ पे क्या है कि माइनस आठ कोमा छः किस चतुर्थांश में स्थित है। काफी सिंपल प्रश्न है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिएगा आप लोगों को बता देते हैं ये आपका क्या होता है प्लस कोमा प्लस होता है, जिसको हम लोग प्रथम चतुर्थांश कहेंगे, ठीक है। और दोस्तों दूसरा चतुर्थांश क्या होता है कि माइनस कोमा प्लस होता है, ठीक है, ये आपका क्या होता है दूसरा चतुर्थांश होता है। और दोस्तों तीसरा जो चतुर्थांश होता है ना माइनस कोमा माइनस होता है, ये आपका क्या होता है तीसरा चतुर्थांश होता है। और दोस्तों चतुर्थ चतुर्थांश जो होता है ना वो आपका क्या होता है प्लस कोमा माइनस होता है, ये आपका क्या होता है कि चतुर्थ चतुर्थांश होता है। तो यहाँ पे देखिएगा कि माइनस कोमा प्लस, तो माइनस कोमा प्लस जो है ना देखिएगा माइनस कोमा प्लस कौन सा चतुर्थांश में है, दूसरा चतुर्थांश में, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे, यहाँ पे क्या है कि माइनस चार कोमा तीन, यानी कि प्लस माइनस कोमा प्लस, देखिएगा यहाँ पे माइनस कोमा प्लस कौन सा चतुर्थांश में है, दूसरा चतुर्थांश, यानी कि द्वितीय पाद में, जो कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन से करा है कि किसी बिंदु की x अक्ष से दूरी इस बिंदु का क्या कहलाती है। तो दोस्तों यहाँ पे x अक्ष से दूरी उस बिंदु का जो है ना कोटि कहलाता है, और दोस्तों y अक्ष से दूरी उस बिंदु का जो है ना भुज कहलाता है। साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन से करा है कि एक कोमा पांच किस चतुर्थांश में स्थित है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो दोस्तों यहाँ पे क्या है कि एक कोमा पांच यानी कि एक के से पहले प्लस छिपा हुआ और पांच से पहले प्लस छिपा हुआ है, तो प्लस एक और प्लस पांच, ठीक है, प्लस प्लस जो होता है ना ये आपका प्रथम चतुर्थांश में होता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन से करा है कि बिंदु यहाँ पे दिया हुआ है, इनकी बीच की दूरी ज्ञात करना है। तो दोस्तों बीच की दूरी को ज्ञात करने के लिए यहाँ पे आप लोग को क्या करना पड़ेगा कि डिस्टेंस Formula लगाना पड़ेगा। तो दोस्तों डिस्टेंस जो Formula होता है वो आपका क्या होता है, दूरी से दूरी जिसको कहते हैं x two minus x one का होल स्क्वायर, ठीक है, उसके बाद प्लस होता है, उसके बाद y two minus y one का होल स्क्वायर। इसी Formula के अकॉर्डिंग इसको हम लोग सोल्व करेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों देखिएगा कि अंडर रूट एक्स टू, यहाँ पे एक्स टू कितना दिया हुआ है, माइनस एक दिया हुआ है, तो माइनस एक माइनस एक्स वन माइनस पाँच दिया हुआ है, ठीक है, माइनस पाँच का होल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, होल स्क्वायर। उसके बाद यहाँ पे प्लस होता है, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे वाई टू जो है ना तीन दिया हुआ है, तो तीन माइनस वाई वन का मान कितना दिया हुआ है, सात दिया हुआ है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, इसको सोल्व करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि माइनस एक और माइनस माइनस प्लस प्लस पाँच और में एक घटाए कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, चार का स्क्वायर प्लस उसके बाद यहाँ पे सात में तीन घटाएंगे तो कितना चार हो जाएगा, चार का स्क्वायर। तो यहाँ पे चार का स्क्वायर कितना होगा, सोलह होगा, प्लस चार का स्क्वायर सोलह, सोलह सोलह कितना हो जाएगा, रूट बत्तीस हो जाएगा। और दोस्तों ये रूट बत्तीस जो बाहर निकलेगा ना, कितना कितना निकल करके आएगा, चार रूट दो आएगा, कितना आएगा, चार रूट दो, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे दो कोमा तीन चार कोमा एक के बीच की दूरी ज्ञात करना है। तो दूरी को ज्ञात करने के लिए हम लोग डिस्टेंस Formula लगाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि x two minus x one, यहाँ पे एक्स एक्स टू कौन है, चार में जब दो को माइनस करेंगे तो कितना आएगा, दो आएगा, दो का square plus y two minus y one, यहाँ यहाँ पे एक में तीन को माइनस करेंगे तो माइनस दो प्राप्त होगा, तो यहाँ पे माइनस दो का होल स्क्वायर, तो यहाँ पे दो का स्क्वायर चार हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे माइनस दो को दो और गुना करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, चार प्राप्त होगा। उसके बाद यहाँ पे चार चार आठ हो जाएगा। और दोस्तों ये आठ जो है ना दो रूट दो, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, दो रूट दो, ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन से कराया कि किसी बिंदु y अक्ष से दूरी उस बिंदु का क्या कहलाता है। तो दोस्तों y अक्ष से दूरी जो है ना उस बिंदु का भुज कहलाता है या फिर x निर्देशांक कहलाता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन से कराया कि बिंदु दो कोमा तीन की दूरी मूल बिंदु से होगी। तो दोस्तों मूल बिंदु से दूरी के लिए एक Formula होता है under root x square plus y square होता है। तो यही Formula के अकॉर्डिंग इसको हम लोग सोल्व करेंगे। तो यहाँ पे एक्स कौन है, दो है, तो यहाँ पे दो का स्क्वायर प्लस वाई कौन है, तीन है, तो तीन का स्क्वायर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे दो का स्क्वायर कितना होता है, चार होता है, उसके बाद तीन का स्क्वायर नाइन होता है। जब चार और नाइन को जोड़ेंगे तो रूट तेरह प्राप्त होगा, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण ये भी प्रश्न है। चलिए देखते हैं यहाँ पे सत्ताईस नंबर प्रश्न जो कि काफी महत्वपूर्ण है। यहाँ पे एक बिंदु ए दिया हुआ है और दूसरा बिंदु बी दिया हुआ है, को मिलाने वाली रेखा का मध्य बिंदु का नियामक होगा। तो दोस्तों मध्य बिंदु का नियामक के लिए एक Formula होता है x one plus x two बटे एक्स वन, यहाँ पे देखिएगा कि x one plus x two, यहाँ पे जो है ना x one plus x two बटे टू हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे y one plus y two बटे टू, तो इसी Formula के अकॉर्डिंग इसको हम लोग सोल्व करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे देखिएगा कि एक्स वन कौन है, आठ है, उसके बाद यहाँ पे एक्स टू कौन है, चार है, तो यहाँ पे आठ प्लस चार बटे टू हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे वाई वन कौन है, दस है, उसके बाद यहाँ पे वाई टू छः है, तो यहाँ पे दस प्लस छः बटे टू हो जाएगा। तो यहाँ पे आठ चार बारह हो जाएगा, बारह बटे दो, दो चौके बारह हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे दस और छः सोलह हो जाएगा, सोलह बटे वो यहाँ पे दो, दो आठ सोलह, यानी कि आठ कोमा छः, आठ छः कोमा आठ, सॉरी छः कोमा आठ, छः कोमा आठ जो है ना यहाँ पे कौन सा, यहाँ पे ऑप्शन ए में दिया हुआ है छः कोमा आठ, ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिएगा ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है कि वही यहाँ पे जो है ना मध्य बिंदु यानी कि मिडिल पॉइंट का नियामक निकालना है। तो इसके लिए वही Formula, यही Formula के अकॉर्डिंग इसको हम सोल्व करेंगे। तो यहाँ पे क्या करेंगे कि चार और यहाँ पे पाँच छः को जोड़ देंगे तो दस प्राप्त होगा, तो दस बटे दो करेंगे। उसके बाद यहाँ पे पाँच और पाँच को जोड़ देंगे तो दस प्राप्त होगा, दस बटे दो, तो यहाँ पे दो पाँच दस हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे दो पाँच दस यानी कि पाँच कुमा पाँच, ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। यहाँ पे जो है ना बताना कि किस चतुर्थांश में स्थित है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिएगा कि प्लस कोमा माइनस ये जो होता है ना कौन सा चतुर्थांश में होता है। तो दोस्तों ये जो होता है ये जो होता है ना चतुर्थ चतुर्थांश में होता है, जो कि ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पे बताना है कि कार्तीय तल में स्थित किसी बिंदु इतना के कोटि का मान होगा। तो दोस्तों कोटि क्या होता है कि कोटि जो होता है ना जीरो कोमा वाई होता है, ठीक है, आपका कोटि का निर्देशांक होता है और भुज का निर्देशांक क्या होता है एक्स कोमा जीरो होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो है ना वाई का मान क्या, वाई की जगह कितना दिया हुआ है, चार दिया हुआ है, ठीक है, यही आपका कोटि होगा, ठीक है। तो यहाँ पे y की जगह चार दिया हुआ ये आपका कोटि होगा, ठीक है। तो यहाँ पे y का वैल्यू कितना आ गया, पाँच, चार आ गया, जो कि ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखते हैं यहाँ पे आज का लास्ट और अंतिम प्रश्न है कि दो कोमा तीन एवं माइनस दो कोमा तीन के बीच की दूरी ज्ञात करना है। तो दोस्तों वही है, बीच की दूरी ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे डिस्टेंस Formula को लगाएंगे, उसके बाद इसको हम सोल्व करेंगे। तो यहाँ पे डिस्टेंस Formula को के अकॉर्डिंग उसको सोल्व करने के लिए आप लोगों को क्या करना पड़ेगा कि x two minus x one करेंगे। जब माइनस दो में, जब माइनस दो को अच्छी करेंगे घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस चार हो जाएगा, माइनस चार का स्क्वायर प्लस उसके बाद यहाँ पे तीन में तीन को घटाएंगे तो जीरो हो जाएगा, जीरो का स्क्वायर। तो यहाँ पे दोस्तों चार का स्क्वायर कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, उसके बाद जीरो का स्क्वायर जीरो, तो यहाँ पे अंडर रूट सोलह जो होता है ना चार का स्क्वायर रूट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग फाइनली जो है ना क्लास टेन के मैथ्स के तीस काफी महत्वपूर्ण Objective Questions को देख चुके हैं और आप लोगों को बताना है कि ये तीस परसेंट में से पहले से आप लोगों को कितना परसेंट है पहले से सोल्व करने आता था। तो दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, जिसका भी मैथ्स कमजोर है ना तो इसी मैथ्स इसी तरह आपके फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में एक सौ दस प्रतिशत पूछे जाएंगे प्रश्न। तो दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जितना भी आपका सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है ना जिसके माध्यम से स्टूडेंट आ सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल तक, सभी स्टूडेंट भाई बहन में शेयर कीजिए इस वीडियो को। वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज़ दोस्तों रिक्वेस्ट है कि फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि फ्यूचर में जब भी कोई लाइव क्लास हो ना तो आपको हमेशा नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो दोस्तों फिर मिलते हैं जल्द ही अगले वीडियो पे।